cipetiantrader में आपका स्वागत है। तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, आपके लिए इतनी मेहनत करता हूँ मैं, बस आपको सब्सक्राइब करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है गाइस, करो, कर लिया, थैंक यू सो मच। और जिन्होंने नहीं किया फिर से करो यार, सब्सक्राइब करो। आप देखो मैंने मॉर्निंग में कल का वीडियो देखना, देखो जब मैं अगर लेवल्स देता हूँ ना तो एक बार ना पुराना वीडियो आप देखो तो उससे आप जज कर पाओगे कि मेरी एक्यूरेसी कितनी है। कल मैंने बोला था अगर मार्केट फ्लैट होता है या थोड़ा सा गैप डाउन, जैसे ही लो ब्रेक करेगा वैसे ही हमें trade लेना है। तो मैंने वैसे ही जैसे ही नौ पंद्रह पे हुआ वैसे ही मैंने सेल पोजीशन बना दिया, क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रखा था। और इसके बाद मैंने फिर से यहाँ पे डाला था और ऐड ऑन किया था यहाँ पे मीन, और जो लोग हैं मैंने मेरे गाइस दोस्त लोग हैं, मैंने बोला है यहाँ पे सेल करो तो ऐसा यहाँ लगा दो, ठीक है। और सेलिंग हमेशा फास्ट है, आपको टाइम नहीं देगा गाइस, ठीक है। और जब मैं इसको सेल किया था मेरा थर्टी परसेंट आसपास प्रॉफिट दे रहा था और ये मेरा ऑलमोस्ट था थर्टी थाउजेंड के आसपास, thirty one thirty two thousand के आसपास प्रॉफिट था। बट मैंने ट्रेलिंग एस एल में निकाल दिया, ऑलमोस्ट नाइन थाउजेंड पे मैंने निकाल दिया था प्रॉफिट, क्योंकि मेरा एस एल हिट हो गया था। और देखो मेरा जो मैंने सेल किया था नौ पंद्रह पे ही तीन सेकंड, मतलब जैसे ही एक सेकंड भी नहीं है ये, जैसे ही मार्केट खुला वैसे ही मैंने सेल किया और थ्री हंड्रेड क्वान्टिटी मतलब थ्री हंड्रेड पॉइंट पे मैंने बुक कर लिया, ऑलमोस्ट थर्टी सिक्स पॉइंट के आसपास कैप्चर किया। क्यों क्या है ना, सेलिंग ना ऑलवेज फास्ट सेलिंग अगर वेट कर, कर दिया ना तो समझो कि अब रिवर्सल ज़्यादा चांस है रिवर्स हो जाए मार्केट। देखो मैंने यहाँ पे यहाँ जैसे ही हुआ था, यहाँ पे देखो जैसे ही ब्रेक किया वैसे ही सेल किया, फिर मार्केट यहाँ पे नहीं, यहाँ ये लेवल से शायद ये वाला जैसे यहाँ पे आया, फिर आज क्या हुआ पूरा मार्केट आज साइडवे हो गया। अगर यही फ्लो में निकल जाता तो फोर्टी फाइव थाउजेंड आ जाता, तो मेरा कितना बड़ा प्रॉफिट होता, हंड्रेड परसेंट तो आ रहा ही आ जाता इसके अंदर में। बट ठीक है, मार्केट तो यहीं रहने वाला है लाल। इसके बाद फिर मैंने trade नहीं किया क्योंकि फिर मार्केट एक रेंज में और एक बड़ा मोमेंटम करने वाला है। FIN-NIFTY में देखते हैं, देखो FIN-NIFTY में प्राइस बिहेवियर क्या बोल रहा है गाइस, हर चीज़ देखो, नोटिस करना आप चार्ट क्या बोल रहा है। यहाँ पे कंटिन्यूस थ्री डे सेलिंग आ गया और ये सेलिंग है ना, सेलिंग हमेशा फास्ट होना चाहिए। कैसे देखो एक दो तीन, इसके बाद फिर ग्रीन कैंडल। अब यहाँ पे देखो एक दो तीन कैंडल, तीसरे कैंडल पे बड़ा सेलिंग नहीं आया, जैसे यहाँ पे आया था प्राइस कैसे बिहेव किया था एक बड़ा कैंडल, लेकिन यहाँ पे नहीं आया। तो चांसेस है कि एक फॉलो थ्रू मिल जाए इसका। बट क्या है ना, कंटिन्यू तीन कैंडल बना दिया, तीन कैंडल के बाद यहाँ पे देखो एक दो तीन के बाद रिवर्सल आएगा, सेलिंग तो जाएगा मार्केट, लेकिन सेकंड हाफ पे चांसेस है कि रिवर्सल चला जाए, बाइंग जोन में चला जाए। कैसे यहाँ पे भी एक बार देखो तीन कैंडल कंटिन्यू रेड था, रेड कैंडल था, इसके बाद फिर एक ग्रीन कैंडल बना दिया, फिर मार्केट ऊपर गया। तो चांसेस है कि सेलिंग की तरफ आए, लेकिन सेकंड हाफ के बाद बारह नहीं तो एक बजे के बाद ये फिर ना रिवर्स चला जाएगा, फिर से एक मोमेंटम कर देगा अप साइड में। चलो इसको फिफ्टीन मिनट में देखते हैं, होप आपको समझ में आया। और अभी भी मैं आपको लेवल्स अपने लगा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है गाइस। ये मेरे लेवल से आप मार्क करके रखना कल के लिए।
सबसे बेस्ट trade यही होने वाला है कल, अगर मार्केट फ्लैट और गैप डाउन थोड़ा सा या थोड़ा सा गैप अप खुल जाए इसी रेंज के बीच में, क्योंकि मार्केट मल्टीपल टाइम यहाँ पे सपोर्ट कर चुका है, यहाँ पे सपोर्ट कर चुका है। आज ब्रेक तो यहाँ से फॉल हुआ, लेकिन क्या ना, मैं आपको हमेशा बोलता हूँ सेलिंग फास्ट, लेकिन सेलिंग ये स्पीड नहीं है सेलिंग की, इसको सेलिंग यहाँ ये देखो ना, ये सेलिंग नहीं है, सेलिंग की स्पीड ये होनी चाहिए। यहाँ पे था, यहाँ पे बड़ा कैंडल था, यहाँ पे बड़ा कैंडल था, ठीक है। अगर सेलिंग स्लो है तो ज़्यादा चांसेस होता है कि मार्केट रिवर्स कर जाए वहीं पे। और जब ये मार्केट खुला था यहाँ पे, यहीं पे मैंने निकालना पड़ा, नहीं तो ये फ्लो में देखो यहाँ पे कहीं सपोर्ट नहीं है। आप कहाँ सपोर्ट फाइंड आउट करोगे? आप बोल सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड का, बट ये सपोर्ट नहीं क्योंकि मल्टीपल टाइम सब टेस्ट कर चुका है मार्केट। बट ठीक है, नहीं लिया, फिर रिवर्स हो गया, तो मैंने ट्रेलिंग एसएल लगा दिया, नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट बनाया मैंने। अब देखो FIN-NIFTY में एक Jackpot आने वाला है, क्योंकि मार्केट बैंक निफ्टी भी मूव नहीं किया आज, पूरा दिन साइडवे था। ये देखो एक ही रेंज में मार्केट, आज जितने लोगों ने ओवर trade किया होगा कितना एसएल दिया होगा सोचो आप। इसलिए बोलो ना तीन trade के ऊपर मत प्लान किया करो, इसके ऊपर प्लान करोगे तो आपका एसएल होगा। चलो FIN-NIFTY में आते कल एक्सपायरी है। पहला कंडीशन, अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है, सपोज twenty two, twenty thousand two hundred के नीचे, यहाँ कहीं के नीचे, तो क्या होगा ना, एक फ्लो में सेलिंग आएगा, लेकिन इतना बड़ा जो ऑलरेडी यहाँ से होल्ड करके बैठे हैं, जो ऑलरेडी होल्ड करके बैठे हैं, वो क्या ना पहले प्रॉफिट बुक करेंगे गाइस। तो प्रॉफिट पर बुक करेंगे तो पहले पुल बैक आ जाएगा। यहाँ पे कैसे खुलता है मार्केट, अगर यहाँ पे खुला तो एक मिनट रिवर्सल चला जाएगा, फिर गैप फिल करने के लिए एक पुल बैक देगा, फिर मार्केट अगर फॉलो थ्रू मिला इसको, फिर एक बड़ा मोमेंटम आ जाएगा नीचे की तरफ, तो हमारा जो ट्वेंटी थाउजेंड का ये टारगेट है ये अचीव हो जाएगा, फिर दो सौ पॉइंट का मोमेंटम करेगा। ठीक है, तो याद रखना आप, अगर बड़ा गैप डाउन खुलता है तो पहले सेलिंग मत करना, वेट करना प्राइस एक्शन का, क्या ये पहला पुल बैक देता है, यहाँ से खुल के पुल बैक देता है, फिर रिवर्सल आता है, और ये जहाँ से पुल बैक देगा उसका फिफ्टी परसेंट क्रॉस होता है, तो हम एक ट्रेंड बना सकते हैं। पहला टारगेट हमारा डे लो ये लो होगा, सेकंड टारगेट हमारा ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है गाइस, तो ये एक हो गया। इसके बाद अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप अप होता है, देखो गैप अप होगा तभी बाइंग नहीं करना है। हमारा बाइंग लेवल है ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर, वो भी प्राइस एक्शन बना के। प्राइस एक्शन मीन्स इस पहले मार्केट खुलता है, थोड़ा यहाँ पे अपने आप को होल्ड करे, फिर ये सेकंड हाफ के बाद ब्रेक करे, फिर चांसेस है कि सस्टेन करेगा। अगर ये सडनली यहीं से चला गया तो फिर क्या सेल्फ हो जाएगा, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस ले लेगा twenty thousand six hundred तो फाइव हंड्रेड, फिर यहाँ रिवर्सल आ जाएगा। तो बाइंग नहीं करना है जब तक ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड क्रॉस नहीं होता गाइस। ये हो गया क्लियर। और अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है यहाँ कहीं पे, जैसे आज हुआ था, अब तो फिर जैसे ये लो ब्रेक करेगा वैसे सेल करना है, जैसे मैंने बताया नौ पंद्रह पे ही सेल करना अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो, क्योंकि आपको ये सेलिंग में ना आपको एंट्री नहीं देगा। आप सोचोगे यहाँ पचास रुपये का प्रीमियम है, जब एंट्री लोगे तो अस्सी रुपये पहुँच जाएगा, फिर आपका हाथ नहीं जाएगा प्रीमियम ले, क्योंकि आपने देखा पचास रुपये पे, अब वो अस्सी का मोमेंटम कर दिया, अस्सी रुपये पे चल रहा है, तो आपका हाथ नहीं जाएगा वो क्वान्टिटी लेने में। ठीक है, तो तुरंत सेल करना। अगर फ्लैट होता है जैसे ये ब्रेक करता है वैसे trade लेना है। ये हो गया क्लियर।
और एक Jackpot है FIN-NIFTY में तीन बजे के बाद, अगर आप ये तब करना जब आप प्रॉफिट में हो, ठीक है, अगर आप प्रॉफिट में हो तब ट्राई करना एक एक क्वांटिटी, ज़्यादा नहीं, एक एक क्वांटिटी पी और सी। कैसे, अगर ट्वेंटी यहाँ पे मार्केट सस्टेन कर रहा है ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड, पूरा साइडवे मार्केट गया, यहीं कहीं पे साइडवे गया, फिर हम सेलिंग साइड में पोजीशन बना लेंगे ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड, एक पी और एक सी दोनों साइड में, ठीक है। फिर क्या होगा ना, एक लेग आपका जीरो हो जाएगा, दूसरा लेग आपको दो गुना तीन गुना चार गुना प्रॉफिट देगा। बट ये तब करना जब आपके पास एक्सपीरियंस हो ये चीज़ करने का, ठीक है, Jackpot का, नहीं तो आप कोई ज़रूरत नहीं है, आप एक दो लॉट से ही trade करना, कोई एग्रेसिव नहीं है। मार्केट में हमेशा बोलता हूँ इस मार्केट हमेशा यहीं पे है, हर दिन आपको मौका नहीं मिलेगा, हर दिन आपको एसएल कंट्रोल में करना है। प्रॉफिट मार्केट देगा, जब वो देगा तो छप्पड़ फाड़ के देता है मार्केट, याद रखना गाइस। और चलो बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी देखो पूरा मार्केट आज साइडवे था, ठीक है, पूरा का दिन साइडवे था। अब बैंक निफ्टी अगर आप सेफ ट्रेडर हो, सेफ मीन्स रिस्क नहीं लेना पसंद करते, तो आपके लिए बेस्ट मैं बता रहा हूँ बैंक निफ्टी है। अगर इसका हाई और ये इसका लो जिस साइड भी क्रॉस करता है फ्लैट ओपनिंग में, इस दोनों के बीच में अगर मार्केट कहीं भी खुलता है, जिस साइड ब्रेक करता है उस साइड पे आपको बाइंग करना है, उसके नीचे अगर लो ब्रेक करता है तो आपको सेल करना है गाइस, सिंपल। और बहुत बड़ा अगर गैप अप हो जाता है, बहुत बड़ा गैप अप हो जाता है यहाँ कहीं पे, तो फिर आपको वेट करना है कि forty six thousand five hundred के लेवल पे प्राइस कैसे बिहेव कर रहा है, क्योंकि क्या हुआ ना, ये ऑलरेडी सेलिंग प्रेशर है, ठीक है, और यहाँ पे हायर लो बन रहा था, हायर लो बन रहा था, अब ये क्या है, लोअर हाई बनना ये चालू करेगा कि फिर से ये हायर लो हायर लो बनेगा। मींस मार्केट अब एक डिसाइड कंडीशन में है कि मार्केट किस तरफ जाना चाह रहा है, ठीक है, एक क्रिटिकल लेवल पे आ गया मार्केट, और ये multiple time forty, forty five thousand seven hundred ये मल्टीपल टाइम में सपोर्ट ले चुका है मार्केट। और मैंने बोला था forty five thousand six hundred break करता तो सेल, क्योंकि ना ये देखो इतने बड़े स्पाइक में ना घुसोगे तो आपका मजबूरन ऐसा होगा। तो हमें कंफर्मेशन चाहिए कि forty five thousand six hundred ये ब्रेक कर रहा है कि नहीं, तब तक हम सेल प्लान नहीं करेंगे। एग्रेसिव हो तो ये जैसे ही लो ब्रेक करना चालू करता है वैसे ही आप सेल करो। सेफ ट्रेडर हो तो forty five thousand six hundred का वेट करना गाइस। मार्केट यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले चुका है, ठीक है, बार बार मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है, तो अब ज़्यादा चांसेस है कि ये ब्रेक कर दे, अगर यहाँ से फिर ब्रेक करता है तो। और बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है, देखो गैप डाउन खुलेगा ना तो ऑलरेडी आपके हाथ से तो प्रॉफिट चला गया दिन का। तो अब हम रिवर्सल का प्लान करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे जिन्होंने सेल करके बैठे, अगर इनको ओवरनाइट में प्रॉफिट हो जाता है, यहाँ पे मार्केट खुलता है, तो चांसेस है कि एक फ्लो में थोड़ा सा निकले पुल बैक में वेट करना। अगर आपको बाइंग करना है तो बाइंग कर सकते हो, तो वेट करना सेफ ट्रेडर तो पहला पुल बैक देगा, फिर अगर ये फॉल करना चालू किया यहाँ का फिफ्टी परसेंट, तो फिर आप सेल करना forty four thousand four hundred forty four यहाँ तक का टारगेट, ये वाला टारगेट, ठीक है, ये लेवल आ जाएंगे। और ये लेवल आ जाएंगे तो सेल मत करना, होल्ड कर लेना और ट्रेलिंग ऐसा लगा देना। क्या है ना, अगर ये फ्लो में ना सौ दो सौ पॉइंट और चला जाएगा तो आपका प्रीमियम सपोज यहाँ पे सौ रुपये मिली होगे तो पाँच सौ छः सौ का प्रॉफिट दे देगा, छः सौ का प्रॉफिट आपको देगा, छः सौ परसेंट का रिटर्न। तो कैसा लगा गाइस? और निफ्टी की बात कर लेते हैं, चलो लेवल्स हटा देता हूँ मैं।
<laughs> यहाँ पे यहाँ पे जिन्होंने सेल किया होगा इन्वर्टेड हैमर समझ के देखो क्या हुआ मार्केट। यहाँ पे जिन्होंने पोजीशन बनाई होगी मार्केट गैप अप हुआ, फिर नीचे की तरफ आया है। तो इसलिए बोला ना, जब तक कंफर्मेशन मिले तब तक सेल करने की जरूरत नहीं है, हम हाथ जल जाएंगे आपके बिना मतलब के गाइस, ठीक है। चलो मैं आपको लेवल्स लगा देता हूँ। इंडिकेटर, इंडिकेटर मैं क्यों लगाता हूँ, क्योंकि मैं एक और चीज़ यहाँ पे बैक टेस्ट किया हूँ, मैं आपको बताऊंगा आने वाले टाइम पे। देखो यहाँ पे निफ्टी भी पूरा अपने आप को लेवल को होल्ड कर रहा था, पूरे लेवल को यहाँ से होल्ड कर रहा था, यहाँ पे होल्ड कर रहा, लेकिन ये फॉल दे दिया नीचे। लेकिन तब तक सेल मत करना जब तक 21,700 ये सारा लेवल क्रॉस नहीं होता। ये भी लो पे मत सेल करना जब तक ये, और बाइंग हमारा 22,000 के ऊपर, इसके ऊपर और इसके नीचे सेलिंग, ठीक है। सेलिंग जाएगा तो 21,487 टारगेट, ओके, और ऊपर जाएगा तो 22,200। अगर 22,000 क्रॉस होता है तो 200, क्योंकि यहाँ पे सेलर लोग का एसएल है, तो ये जब एसएल हिट होगा तो बाइंग करेंगे तो एक फ्लो में 200 पॉइंट का मोमेंटम अपसाइड की तरफ दे देगा। और यहाँ से फिर से रिवर्सल नहीं आने वाला, क्योंकि दो time market already all time high touch करके रिवर्सल आ चुका है। अब ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ से फ्लो फॉलो थ्रू में निकल जाए मार्केट। तो कैसा लगा वीडियो गाइस? अगर अच्छा लगा होगा चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम।